गरुड़ पुराण वैष्णव संप्रदाय से संबंधित ऐसा ग्रंथ है जिसमें पाप, पुण्य, मृत्यु, परलोक, पुनर्जन्म, स्वर्ग, नरक आदि के बारे में विस्तृत व्याख्या की गई है। इसमें पक्षीराज गरुड़ और भगवान विष्णु के बीच के संवाद का ही वर्णन किया गया है। गरुड़ पुराण को हिंदू धर्म के 18 महापुराणों में एक माना गया है। इसमें कुल दो सौ इकहत्तर अध्याय और उन्नीस हजार श्लोक हैं। आमतौर पर लोग घर पर गरुड़ पुराण का पाठ तब कराते हैं जब किसी परिजन की मृत्यु हो जाती है, क्योंकि मान्यता है कि गरुड़ पुराण के पाठ से आत्मा को सद्गति मिलती है। लेकिन इसी के साथ गरुड़ पुराण में बताई गई बातों का अनुसरण करने पर जीवन में सुख, समृद्धि व खुशहाली का आगमन होता है और सारे दुख दूर हो जाते हैं। गरुड़ पुराण के अधिपति स्वयं भगवान विष्णु हैं। विष्णु जी ने इसमें कुछ ऐसे कामों का उल्लेख किया है जिसे हर व्यक्ति को जरूर करना चाहिए। इन चार कामों को करने से सारे दुख दूर हो जाएंगे। गरुड़ पुराण के अनुसार सभी को अपने पितरों और कुल देवता का पूजन करना चाहिए। ऐसा करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है, उन्हें कोई समस्या नहीं होती। वहीं अगर पितर या कुल देवता आपसे नाराज हो गए तो जीवन में संकट आने लगेंगे। गरुड़ पुराण के अनुसार व्यक्ति को हमेशा अपने सामर्थ्य के अनुसार गरीब या जरूरतमंदों में भोजन या अन्न का दान करना चाहिए। इससे बहुत पुण्य मिलता है और साथ ही माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहती है। गरुड़ पुराण में गौ सेवा को भी पुण्य का काम बताया गया है। प्रतिदिन गौ सेवा करने से पुण्य कर्मों में वृद्धि होती है। शास्त्रों के अनुसार घर पर बनने वाली पहली रोटी गाय को और आखिरी रोटी कुत्ते को खिलानी चाहिए। इसके साथ ही पक्षियों के लिए भी दाना पानी की व्यवस्था करनी चाहिए। मछली को आटे की गोलियां और चींटियों को चीनी खिलाना भी पुण्य का काम होता है। ऐसा करने वाले लोगों के जीवन से सारे दुख दूर हो जाते हैं और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you everyone.